नमस्कार, अपनी जोड़ी की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कोरोना वायरस के लॉकडाउन में हुई शादी के बारे में। ये बात रोहतक की है। रोहतक के जिला मजिस्ट्रेट ने रात आठ बजे कोर्ट खुलवाकर करवाई इस कपल की शादी। इनकी स्टोरी कुछ इस प्रकार से है। निरंजन जो कि रोहतक के रहने वाले हैं और ऑर्डाना जो कि मैक्सिकन मूल की लड़की है। इन दोनों की दोस्ती 2017 में ऑनलाइन स्पेनिश लैंग्वेज का कोर्स करते हुए हुई थी। लॉकडाउन के दौरान लोग विदेश जाना ही नहीं बल्कि उसके नाम से भी कतराने लगे हैं, लेकिन निरंजन ने एक विदेशी से शादी की और इनकी शादी एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने करवाई। जिला मजिस्ट्रेट आर एस वर्मा ने स्पेशली रात आठ बजे कोर्ट खुलवाकर उन्हें शादी के बंधन में बंधवाया। इस मौके पर लड़के के पिता और लड़की की मां बतौर गवाह प्रस्तुत थे। डीसी ऑफिस के कुछ कर्मचारी भी इस अनोखी शादी के मौके पर मौजूद थे। नवंबर 2018 में इन दोनों की सगाई रोहतक में ही हो गई थी, लेकिन शादी में नागरिकता अड़चन बनी हुई थी। ऐसे में मंजूरी के लिए जिला मजिस्ट्रेट के यहाँ पर एप्लीकेशन लगी हुई थी। जिला मजिस्ट्रेट की ओर से लॉकडाउन से पूर्व शादी पर किसी को परेशानी न हो, इसके लिए पब्लिक नोटिस भी निकलवाया गया था। अब लॉकडाउन के चलते शादी की रस्में अटकी हुई थी। जैसे ही जिला मजिस्ट्रेट को इसकी सूचना मिली तो सीएम से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के बाद रात में आठ बजे अपना कोर्ट खुलवाया और ये एक अनोखी शादी जिला मजिस्ट्रेट ने करवाई। तो अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।